आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करते हैं जिसके बारे में सभी फीमेल को पता होना चाहिए, जिससे कि वो अपनी बच्चियों में जो इस तरह के सिम्टम्स जब देखती हैं तो अब उन पर गुस्सा या नाराज़ या बहुत ज़्यादा अग्रेसिव ना दिखाएं। आज इसी बारे में हम टॉप डिटेल में डिस्कस करेंगे कि PMS क्या होता है, यानी कि PremenstrualSyndrome। ठीक है, इसके बारे में हम इस पूरे video में डिस्कशन करेंगे, जिससे कि अगर आप समझ जाएंगे ना इसके बारे में तो आपकी बच्चियों में ये जो सिम्टम्स नज़र आते हैं, ये जो लक्षण नज़र आते हैं, तो उस दौरान कम से कम आप उनके प्रति थोड़ी संवेदनशील हो जाएंगी, थोड़ा उनके प्रति एक भावनात्मक, थोड़ा उनके प्रति एक इमोशनल एक्स्ट्रा अटैचमेंट थोड़ा सा दिखाएंगी, जिससे कि जिस परेशानी से वो हमारी छोटी बच्चियां जिन परेशानी से गुजर रही हैं या हम खुद भी इन परेशानी से गुजर रहे हैं, तो कम से कम इससे निजात कैसे पाएं, इसको दूर कैसे करें, इसके बारे में आज का वीडियो पूरा है। चलो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, दिल से स्वागत करती हूँ Neelam कृष्णा चैनल में। बहुत अच्छे हैं आप सब लोग, हमेशा के जैसे मेरे साथ बने हुए हैं। आज का जो टॉपिक है PMS, यानी पी फॉर प्री, प्री मतलब पहले, मेंस्ट्रुअल मतलब आपकी पीरियड की साइकिल, और सिंड्रोम का मतलब नंबर ऑफ लक्षण, यानी किसी भी चीज के ढेर सारे जब लक्षण दिखते हैं तो उसे सिंड्रोम कहते हैं। यानी कि पीरियड, यानी कि जो आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल है उससे पहले के क्या-क्या लक्षण हैं उसके बारे में आप सभी को पता होना क्यों जरूरी है, क्यों आवश्यक है, और इसके पता होने से आपको क्या फायदे मिलने वाले हैं, PMS क्या होता है, इसके लक्षण क्या हैं, इससे हम कैसे बच सकते हैं और बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशन में हम क्या उपचार करें, इस सारी बातों को हम लेकर इस video में डिस्कशन करने वाले हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि PMS क्या होता है, PremenstrualSyndrome या पीरियड आने से पहले ढेर सारे जो लक्षण दिखते हैं उसके बारे में आज हम चर्चा करते हैं। देखिए, PMS यानी कि लगभग एक हफ्ते पहले किसी भी फीमेल को अगर एक हफ्ते पहले बहुत ज़्यादा एक मूड स्विंग होता है, बहुत ज़्यादा उसे चिड़चिड़ाहट होती है, बहुत ज़्यादा उसे खाने की क्रेविंग होती है, तो मान के चलिए उसके अंदर एक फिजिकल बदलाव हो रहा है, यानी कि फिजिकल चेंजेस भी आते हैं, कुछ इमोशनल चेंजेस देखे जाते हैं, और बहुत ज़्यादा हद तक आप मान के चलेंगे कि शारीरिक बदलाव भी एक फीमेल महसूस करती है उस दौरान। जैसे शारीरिक बदलाव में हमारे को महसूस होगा कि हमारी ब्रेस्ट में बहुत टेंडरनेस, बहुत खिंचाव महसूस हो रहा है। हमारे पेल्विक एरिया में किसी किसी की किसी किसी के बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होता है, किसी किसी के पैर में बहुत खिंचाव होते हैं। किसको क्या फीलिंग्स आती हैं पीरियड्स आने से पहले, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। किसी किसी के पीरियड आने से पहले बहुत ढेर सारे एक्ने, पिंपल जैसी निशानियां दिखती हैं और कभी-कभी इस दौरान बहुत सी फीमेल इमोशनली वीक हो जाती हैं, उन्हें हल्का सा स्ट्रेस रहता है, बहुत ज़्यादा वो कमजोरी महसूस करती हैं, बहुत ज़्यादा लिथार्जी महसूस करती हैं, बहुत ज़्यादा इतना वीक फील करती हैं कि अपने घर के जो नॉर्मल काम होते हैं वो भी करने में सक्षम महसूस नहीं करती। और बहुत ज़्यादा एक चीज़ और बताऊं आपको, इस दौरान फिजिकल चेंजेस होते हैं, इमोशनल चेंजेस होते हैं और शारीरिक चेंज होते हैं। ये सारे चेंजेस हर किसी फीमेल में बिल्कुल एक जैसे नहीं होंगे, क्योंकि हर एक फीमेल अलग-अलग है, हम सब अलग-अलग हैं, हमारी फिजिकल बॉडी सबकी अलग-अलग है, हर एक चीज़ें हर एक फीमेल की डिफर करती हैं। तो स्वाभाविक है कि हमारे ये सिम्टम्स, हमारे ये लक्षण जो प्री एमएस से पहले यानी प्री मेंस्ट्रुअल साइकिल से पहले जो हो रहे हैं वो भी अलग-अलग होंगे। किसी को ये ऐसे पीरियड्स आते हैं कि उन्हें पता ही नहीं चलता उन्हें कब पीरियड्स आए, कब उनके फिनिश हो गए, उन्हें बिल्कुल एहसास नहीं होता। कभी-कभी इतना ज़्यादा उनको एहसास नहीं होता कि उनके पैड तक वो यूज़ नहीं कर पाती और उनके दाग वाग लग जाता है। तो कई बार ऐसा देखा गया है किसी के पीरियड्स बहुत ईजिली वे में आते हैं और बहुत ही ईजिली वे में चले जाते हैं, लेकिन किसी किसी फीमेल के ये एक ड्रास्टिक चेंज लेके आते हैं, एक बहुत बड़ा बदलाव लेके आते हैं। किसी किसी फीमेल को एक हफ्ते पीरियड के आने से पहले बेइंतहा पेट में ब्लॉटिंग फील होती है, बहुत ज़्यादा उनको पेट में पेन होता है, बहुत कमजोरी महसूस होती है, बहुत ज़्यादा वो वीक महसूस करती हैं। इस सिचुएशन में किसी किसी के बहुत दाने निकल आते हैं, किसी किसी फीमेल को बहुत ज़्यादा ऐसा फील आता है कि वो बहुत डिप्रेस हैं, बहुत स्ट्रेस में हैं। कुछ फीमेल ऐसी फीलिंग भी रखती हैं, ऐसा भी उन्हें इमोशनल वीकनेस फील होता है। तो ऐस, इस ये सारे सिम्टम्स हैं प्री मेंस्ट्रुअल साइकिल के। होता क्या है इस दौरान, ऐसा क्यों ये लक्षण नजर आते हैं, किस वजह से ये PMS होता है? देखिए क्या होता है, आप बहुत अच्छे से अगर मेरे वीडियोस आपने सभी देखे हैं तो हर एक व्यूअर को, आप सभी को पता होगा कि इस दौरान हमारा एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन पीक पे चला जाता है। अब पीक पे जाता है क्योंकि बॉडी ये सोचती है कि बेबी ग्रो होने आ रहा है, क्योंकि बॉडी सोचती है कि फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है या फिर फर्टिलाइजेशन होगा, भ्रूण बनेगा। इस वजह से एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन का हार्मोन पीक पे इस दौरान जाते हैं लगभग एक दो हफ्ता पहले पीरियड के। तो इस कारण जब हार्मोन्स का ऊपर जाना, इस तरह के बदलाव शरीर में इमोशनली, शारीरिक और बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा व्यवहारिक देखे जाते हैं। अब क्या होता है, जैसे जैसे पीरियड स्टार्ट हो जाता है, ये एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन पीक पे गए थे, धीरे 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 ये नीचे लेवल आ जाता है जब पीरियड आपके स्टार्ट हो जाते हैं। तो जिसके ये इमोशनली वीक होना, पीरियड में क्रैम्प्स आना, बहुत ज़्यादा शारीरिक बदलाव महसूस करती है एक हफ्ता पहले, पीरियड के साथ साथ ये सारी चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाती हैं, सारी चीज़ें सेटल्ड हो, हो जाती हैं। ये समझना क्यों ज़रूरी है, अब ये बताना मेरे लिए बहुत आवश्यक है। देखिए, इस दौरान एक फीमेल बहुत ही ज़्यादा हार्मोनल चेंजेस से गुजर रही है, तो उसके अंदर वैसे ही बहुत हलचल है, बहुत ही बदलाव हो रहे हैं, बहुत ही वो इमोशनली वीक हो चुकी है। तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, हम सबकी रिस्पॉन्सिबल, अगर किसी के पीरियड स्टार्ट हैं, आपके घर में कोई फीमेल है, उस दौरान उसके अंदर इस तरह की हलचलें चल रही हैं, तो आपका फ़र्ज बनता है कि उसकी इस सिचुएशन को, इस कंडीशन को आप पॉजिटिव लेकर समझें और उस दौरान उसको एक्स्ट्रा बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देने की कोशिश ना करें। क्यों? क्योंकि उस दौरान वो ऑलरेडी स्ट्रेस से गुजर रही है, ऑलरेडी एक हलचल से गुजर रही है। तो एक तो ये चीज़। दूसरा, बहुत से फीमेल ऐसा कर ऐसे कहती हैं कि हम भी तो इस सिचुएशन से गुजरे हैं, हमारे साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो स्वाभाविक है आपके साथ नहीं हुआ होगा, क्योंकि सबके साथ डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके घर में बच्चियां हैं, उनके साथ इस तरह की कंडीशन बहुत सीवियर आ रही है, तो आप उन्हें ऐसे थुतकारे नहीं, आप उन्हें उन बहुत डांटे नहीं, आप उनके साथ इतना मिसबिहेव ना करें, आप उनकी सिचुएशन को अपने से रिलेट करके ना देखें, क्योंकि उसकी सिचुएशन पीरियड के अलग है, उसके जो चेंजेस आ रहे हैं, उसका PMS यानी PremenstrualSyndrome अलग है। इसलिए उसको आप पॉजिटिव वे में लेकर, आप उसे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वे में लेकर समझाएं और उसे रिलैक्स करने दें, उसे इजी वे में रहने दें। एक तो ये बात हो गई। दूसरा, इसको समझना क्यों ज़रूरी है? देखिए, कई बार क्या होता है कि PMS के सिंड्रोम, PMS के लक्षण हम जब समझते नहीं हैं तो कई बार ये लक्षण बहुत हद तक सीवियर हो जाते हैं।
अगर पीरियड होने के दौरान भी अगर आपकी ब्लोटिंग कम नहीं होती है, अगर आपको पेट दर्द ठीक नहीं होता है, अगर आपका इमोशनली स्ट्रेस ठीक नहीं होता है, अगर आप और अभी भी डिप्रेशन जैसी फीलिंग रख रहे हैं, तो समझ लीजिए कि किसी और चीज़ का इशारा है। यानी कि अब आप PMDD यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल डाइस्फोरिक डिसऑर्डर के शिकार हो गए हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें एक फीमेल के ये PMS जैसे ही, ही सारे लक्षण होते हैं, बिल्कुल वैसे ही लक्षण होते हैं। इसको भी चेक करने का कोई ब्लड टेस्ट वगैरह नहीं होता है, कुछ भी ऐसी निशानियां अलग नहीं है। बस ये है कि पीरियड ख़त्म होने के बाद जो सिम्टम्स, जो लक्षण नज़र आ रहे थे, वो सारे लक्षण अब ख़त्म होने जा, हो जाने चाहिए पीरियड ख़त्म होने के दौरान। लेकिन ये ख़त्म नहीं हुए हैं, बढ़ते ही चले जा रहे हैं, तो निश्चित ही मान के चलिए कि ये PMDD है, यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल डायफोरिक डिसऑर्डर के शिकार हो गए हैं। इसमें एक फीमेल डिप्रेशन जैसी फीलिंग रखती है। इसमें होता क्या, देखिए यहाँ पे भी ब्रेन की बात आ गई। ब्रेन में सही से हमारे जो न्यूरोट्रांसमीटर के थ्रू जो सिग्नल इधर उधर पास होते हैं वो ठीक से पास नहीं हो पाते हैं, जिसकी वजह से एक फीमेल इस चीज़ का यानी कि PMSDD का शिकार हो जाती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप PMS के लक्षण को इग्नोर ना करें, बहुत ज़्यादा लाइटली ना लें। अगर ये ख़त्म नहीं हो रहे पीरियड के साथ साथ तो ज़रूर अपने डॉक्टर के पास जाकर संपर्क करें और सही सही पता लगाएं कि ये प्रॉब्लम आखिर ख़त्म क्यों नहीं हुई पीरियड के साथ। ठीक है, इसलिए ज़रूरी है इसकी इंफॉर्मेशन लेना। दूसरा, PMS क्या होता है, PMS के लक्षण क्या है, अब PMS का क्यों होता है, अगर ये क्वेश्चन उठता है। देखिए PMS एक बहुत नेचुरल प्रक्रिया है। किसी भी फीमेल में, हर एक फीमेल में एक नेचुरल प्रक्रिया है। किसी किसी फीमेल में ये एक प्रक्रिया बहुत सामान्य तौर पे चलती है और किसी किसी में ये एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन के जो सिक्रेशन है उनका जो ग्राफ ऊपर जाता है उसको कोई कोई फीमेल बहुत ज़्यादा फील करती है, उसका शरीर बहुत ज़्यादा इसके लक्षण दिखाता है, उसके शरीर में बहुत ज़्यादा बदलाव दिखते हैं। ये बहुत प्राकृतिक एक नेचुरल प्रक्रिया है, एक बहुत प्राकृतिक प्रक्रिया है, तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। पीरियड के साथ ये अपने आप नॉर्मलाइज हो जाते हैं, अपने आप ये सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं। देखिए हाँ, ये ज़रूर है कि PMS के लक्षण आएंगे ही आएंगे, जिसके में आ रहे हैं। बहुत सी फीमेल में नहीं आते, मैं बार बार कह रही हूँ, और बहुत सी फीमेल में PMS यानी PremenstrualSyndrome के सिम्टम्स आते हैं। तो वो कैसे अपने आप को इससे बचा सकती हैं? देखिए सबसे पहले आपके अंदर जो इमोशनली वीकनेस आप फील करेंगे, आप, आपको बहुत ज़्यादा रोना आएगा, बहुत ज़्यादा कभी-कभी खाने का मन करेगा, चटपटा खाने का मन करेगा, बहुत ज़्यादा नमकीन खाने का मन करेगा, बहुत खट्टा खाने का मन करेगा।
आप अपने को डाइवर्ट करें, आप नमक वाली चीज़ें कम खाएं, ऑयली वाली चीज़ें कम खाएं, ट्रांसफैट कम लें, हेल्दी चीज़ें इस दौरान खाएं और बहुत ज़्यादा हेल्दी हेल्दी डाइट इन्वॉल्व कर लें, तो आप बहुत हद तक PMS के लक्षण से बच सकती हैं। पहला तो ये हो गया। दूसरा ये हो गया कि हो सके तो आप इस दौरान मेडिटेशन करें, कुछ पॉजिटिव सुने, कुछ पॉजिटिव अफर्मेशन करें, कुछ पॉजिटिव माहौल रखें, जिससे कि जो इमोशनल वीकनेस आपका कॉर्नर आ गया है उसको आप इम्प्रूव कर पाएँ। कोशिश करें कि बहुत ही सिंपल सिंपल इस दौरान जो इजी है, जो आपकी बॉडी एक्सेप्ट कर पा रही है, वो व्यायाम करना यानी कि वो योगा करना शुरू करें और डाइट का ध्यान रखें। थोड़ी सी कोशिश ये करें कि पानी यानी लिक्विड का इंटेक बढ़ा दें और अगर आपको ये चीज़ें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही हैं तो गर्म बॉटल में पानी डालकर आप अपने एब्डोमिनल एरिया की सिकाई भी कर सकती हैं। बहुत ज़्यादा आपको आराम मिलने वाला है PMS के लक्षणों से। एक चीज़ का और ध्यान रखें कि PMS के लक्षण को कम करने के लिए आप अपनी नींद का भी ध्यान रखें। आप बिल्कुल भी आ, मोबाइल घंटों घंटों ना चलाएं, आप बिल्कुल भी ऐसा ना करें। आप अच्छी खासी यानी आठ घंटे की नींद को बखूबी इस दौरान ज़रूर लें। PMS के लक्षण से आपको राहत मिलेगी। इसलिए कोशिश करें कि ये बहुत ज़रूरी है PMS के लक्षण को समझना, PMS के लक्षण को समझकर अपनी बच्चियों के उस व्यवहार को समझकर अपना बिहेवियर उनके प्रति बहुत अच्छा सकारात्मक रखना, जिससे कि वो और ज़्यादा परेशानियों में ना फंसें और ज़्यादा परेशानियों में उन्हें ना जूझना पड़े। तो प्लीज़ बी पॉजिटिव, उनके प्रति प्रति रहें। PMS के दौरान हमें क्या डॉक्टर से ही मिलना चाहिए? देखिए, PMS के दौरान एक चीज़ मैं बहुत अच्छे से आपको बता दूं, PMS एक नेचुरल प्रक्रिया है। मैं पहले भी बताई है मैंने ये वाली बात, अभी भी कह रही हूँ, एक नेचुरल प्रक्रिया है, लेकिन ये प्रक्रिया पीरियड होने के साथ साथ एकदम ख़त्म हो जाती है। यानी कि जो एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन जो आपके हार्मोन्स ऊपर गए हैं वो धीरे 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 नीचे आने लग जाते हैं, लेकिन उसके लक्षण भी ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन अगर वो लक्षण नहीं ख़त्म हुए, पीरियड ख़त्म होने के बाद सीवियर होते चले जा रहे हैं, बढ़ते चले जा रहे हैं, गुस्सा बहुत आ रहा है, चिड़चिड़ाहट बहुत हो रही है, बहुत ज़्यादा आप डिप्रेस जैसी फीलिंग रख रही हैं, आप उस वक्त ज़रूर डॉक्टर से संपर्क करें, ज़रूर डॉक्टर के पास विजिट करें। डॉक्टर आपको सही चेक कर कर बता पाएंगे कि आपको आखिर ये PMS के लक्षण ख़त्म क्यों नहीं हुए। दूसरा ये कि क्या PMS को चेक करने का कोई, जैसे PMS हमारे आने वाले हैं तो को, कोई ब्लड टेस्ट हम करा लें, जैसे पहले प्रिकॉशन ले लें। इस सिम्टम से बचने के लिए आपका कोई ब्लड ब्लड टेस्ट नहीं होता, किसी भी टेस्ट से हम पता नहीं लगा सकते कि PMS के क्या लक्षण आने वाले हैं या PMS से हम कैसे पहले से ही निजात पा लें। तो कोई इसका ब्लड ब्लड टेस्ट नहीं होता।
इसलिए बिल्कुल घबराएं ना। सबसे पहली बात तो है कि इसको एज अ पॉजिटिव वे में एक्सेप्ट कर लें। अगर आपके ये प्रॉब्लम होती है तो आप पॉजिटिव वे में एक्सेप्ट कर लेंगी ना, तो आधी प्रॉब्लम तो उसी वक्त डिसॉल्व हो जाएगी, उसी वक्त सॉल्व हो जाएगी जब आप ये PMS के लक्षणों को एक्सेप्ट कर लेंगी और पॉजिटिव सेंस में लेगी कि ये एक जस्ट हार्मोनल का ऊपर ग्राफ गया है, इस वजह से हो रहे हैं। बिल्कुल ईजिली वे में आप एक्सेप्ट कर लेंगी और बहुत सकारात्मक तरीके से इनको अपना लेंगी, तो बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं देने वाले हैं, मेरा विश्वास मानिए। ये सिम्टम्स पहली बात तो इतने ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होते जितना बहुत हाइप बना रखा है, इतने ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होते। पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिवली एक्सेप्ट करिए चीज़ों को, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये जानकारी देने के पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कि PMS के दौरान कोई फीमेल अपनी बच्चियों को बहुत ज़्यादा परेशान ना करे, इस तरीके से ताने ना दे कि ये हमारे साथ भी हुआ है, हमें भी तो पीरियड हुए, हम तो ऐसा नहीं करते थे, हम तो नहीं इतना गुस्सा होते थे, हम तो नहीं इतना चिड़चिड़ाते थे। प्लीज़ ऐसी हरकतें उनके साथ ना करें। प्लीज़ उनके साथ बी पॉजिटिव रहें, प्लीज़ उनके साथ एक सकारात्मक व्यवहार रखें जिससे कि वो अपनी इस समस्या से जो जूझ रही हैं उसे वो पॉजिटिव तरीके से ले पाएँ। ये मेरा मेन मकसद था इस video को बनाने का। एक चीज़ और है, जब एक फीमेल मोनोपॉज की कंडीशन में जाती है, यानी कि जब उसका पीरियड पूरी तरीके से फिनिश होने वाला होता है, उससे पहले PMS यानी इससे पहले ये लक्षण बहुत देखे जाते हैं। लेकिन जैसे ही उसका पीरियड परमानेंटली समाप्त हो जाता है, यानी मोनोपोज में चली जाती है, तो कहते हैं ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, अब तो पीरियड होंगे ही नहीं तो PMS कहाँ से होगा। तो ये इंपॉर्टेंट है इंफॉर्मेशन और इसीलिए मैंने ये इन्फॉर्मेशन आपको दी है। अगर मेरी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई है, आपकी यूज़फुल है, तो प्लीज़ subscribe कर लो चैनल, likes करो, खूब khub share करो, खूब कमेंट करो और मेरे video में कोई सजेशन अगर आप देना चाहते हो मुझे ज़रूर बताओ, मैं बहुत सकारात्मक तरीके से उसमें चेंजेस लाऊंगी। Thank you so much.